Hello friends, myself Dr. Sunil Tanvar, consultant ENT surgeon and rhinoplasty surgeon. दोस्तों, विगत कुछ एपिसोड में हमने ईयर और नोज़ के रिगार्डिंग काफ़ी विभिन्न पहलुओं पे चर्चा की थी। दोस्तों, आज हम बड़ी एक कॉमन जो समस्या है उसकी चर्चा करेंगे, Thyroid Problem. क्या है Thyroid Problem, क्या इसके रीजंस हैं, कैसे इससे बचा जा सकता है, क्या इसका Treatment है। बट दोस्तों, सबसे पहले अपने को ये देखना है क्या है Thyroid gland और क्या इसका फंक्शन है। दोस्तों, Thyroid gland एक एंडोक्राइन ग्लैंड है जो एक बटरफ्लाई है, अपने जो विंड पाइप है, जो अपने ट्रेकिया और सांस की नली है, उस पर अराउंड 20 से 25 ग्राम की ग्लैंड होती है जो अपने फ्रंट ऑफ नेक पे सिचुएटेड होती है। इसका क्या फंक्शन है? सो, दोस्तों, Thyroid gland एक हार्मोन सीक्रेट करती है, बिकॉज ये एंडोक्राइन ग्लैंड है जो टी थ्री ट्राईआयोडोथायरोनिन और टी फोर हार्मोन सीक्रेट करती है। ये जो हार्मोन है ये बॉडी की जो प्रत्येक कोशिका है, जो सेल्स हैं, उसके मेटाबॉलिक, उसका ग्रोथ, उसका जो है डेवलपमेंट, उसके लिए नीडफुल होती है, उसके लिए आवश्यक होती है। सो Thyroid gland body का हर तरीके से मेटाबॉलिक डेवलपमेंट और ग्रोथ के डेवलपमेंट के लिए वर्क करती है, उसके लिए अपने को आवश्यक है। दोस्तों, क्या है Thyroid Problem? सो अगर देखा जाए Thyroid gland की जो प्रॉब्लम है, दो तरीके से अपन उसको डिवाइड कर सकते हैं। पहली प्रॉब्लम जिसमें थायराइड की जो नीड है, थायराइड का जो वर्क है वो कम हो जाए, that is the under secretory condition, under active condition, that is the hypothyroidism condition. That means जितने थायराइड वर्क करनी चाहिए उतना नहीं कर रही वो, अंडर एक्टिव वर्क कर रही है। दूसरी सिचुएशन ओवर वर्क कर सकती है, यानी जितनी बॉडी में अपने को डिमांड है उससे ओवर वर्क हार्मोन निकल रहा है, that is the hyper active condition, hyperthyroidism thyroidism, यानी हाइपो दैट मीन्स कम, that is the hypothyroid, and hyper that means more than need of the body, that is hyperthyroidism. So दोस्तों, ये दो सिचुएशन है थायराइड की जो यूजुअली प्रॉब्लम होती है। इन दोनों में जो अपने Thyroid gland का जो आकार है, Thyroid gland की जो साइज है वो बढ़ जाती है। So enlargement of this thyroid gland, जिसको अपन गोइटर बोलते हैं, तो word goitre that means enlargement of the thyroid gland.
वो आप देखिए जो हाइपोथायरॉयडिज्म कंडीशन है, बॉडी की डिमांड पूरी करने के लिए जब कम वर्क कर रही है तो उसके कारण भी एनलार्ज हो जाता है, जिसको एक सिंपल गोइटर बोलते हैं। दूसरा हाइपर एक्टिव यानी जो हाइपरथायरॉयडिज्म जिसमें बहुत ज़्यादा सीक्रेट करती है ग्लैंड, उसको टॉक्सिक गोइटर बोलते हैं। तो ये दो टाइप के गोइटर की समस्या होती है, सिंपल गोइटर और टॉक्सिक गोइटर। नेक्स्ट, क्या कारण है, क्या इसके कारण है Thyroid Problem के? सो, दोस्तों थायराइड जो प्रॉब्लम है उसके कई सारे कारण होते हैं, जिसमें एक होता है थायरोडाइटिस यानी सिंपल थायराइड में वायरल इन्फेक्शन जिसके कारण थायराइड का एनलार्ज हो जाना होता है और उसका काम करना कम कर दिया जाता है। एक कंडीशन और होती है auto immune disease, auto immune disorder होता है जिसके अंदर जो है हाशिमोटो थायरोडाइटिस को बोलते हैं, उसके कारण भी क्या है थायराइड की प्रॉब्लम डेवलप होती है। और कुछ एरिया जहाँ पे आयोडीन की डेफिशिएंसी होती है उसके कारण भी क्या है थायराइड जो है वो ग्लैंड एनलार्ज होके और गोइटर बन जाता है, जिसको इंडेमिक गोइटर्स बोलते हैं। कुछ, कुछ बेल्ट्स होते हैं जहाँ पे पहाड़ी एरिया जहाँ पे आयोडीन की डेफिशिएंसी कम होती है, इसलिए गवर्नमेंट वहाँ पे जो साल्ट होता है उसमें आयोडीन मिला के जो है वो वहाँ सप्लीमेंट किया जाता है उसको पूरा करने के लिए। तो आयोडीन डेफिशिएंसी भी एक Thyroid Problem का कारण है। दोस्तों फोर्थ एक कारण और होता है, यूजुअली जब पोस्टमार्टम पीरियड होता है, मतलब कि जब फीमेल का आफ्टर बच्चा जो है प्रेगनेंसी के बाद में कुछ टाइम जो है उस टाइम पे भी वो एक टेम्परेरी हाइपोथायरॉयडिज्म कंडीशन होती है, वो भी एक सिचुएशन होती है जो अराउंड वन इन वन थाउजेंड फीमेल्स में करीब पाँच से दस परसेंट फीमेल्स में पाई जाती है। एक सिचुएशन और होती है दोस्तों, जो एक कारण है वो एक बड़ा ही महत्वपूर्ण चीज़ है कि अराउंड आप one in four thousand children thyroid gland तो प्रेजेंट है बट वो वर्क नहीं कर रही, non functioning thyroid gland. So that's why एक जब भी बच्चे का न्यूबॉर्न का जन्म होता है तो थायराइड की स्क्रीनिंग जो है वो रिकमेंड की जाती है, जिससे क्योंकि बहुत बार क्या होता है Thyroid gland तो है बट उसमें वो फंक्शनिंग नहीं है, वो उसकी डेवलपमेंट के लिए जो हार्मोन चाहिए वो नहीं निकल पा रहा, इसलिए जो है उसका मानसिक विकास नहीं होता और मेंटल रिटार्ड बच्चा होता है। तो इसलिए थायराइड की जो रिक्वायरमेंट है हार्मोन की ड्यूरिंग द प्रेगनेंसी के टाइम पे भी, जब फीमेल प्रेग्नेंट होती है उसके टाइम पे भी पूरा थायराइड हार्मोन उसकी रिक्वायरमेंट नहीं तो उस टाइम पे भी अगर उसकी कमी है फीमेल में तो भी क्या है कि मेंटल रिटार्ड, उसका मानसिक विकास नहीं होता बच्चे का और मेंटल रिटार्ड बच्चा होने के बहुत ज़्यादा चांसेज होते हैं और बहुत बार बाद में भी। तो इसलिए क्या है ये एक, एक कॉमन जो है वो चीज़ होनी चाहिए जिसमें क्या है बच्चे का जैसे ही उसका जन्म हुआ और उसका टी एस एच एक जांच होती है थायराइड हार्मोन की, जिससे अपने को करा लेने के ये चीज़ अपन रूल आउट कर सकते हैं।
दोस्तों, कॉजेज के बाद अपने को देखना है क्या इसके Symptoms हैं, कैसे अपने को पता लगे कि मैं Thyroid Problem से ग्रसित हूँ। तो दोस्तों, जो एक सिचुएशन है that is the hypothyroidism. Hypothyroidism में क्या होता है, पेशेंट का कुछ तो कॉमन Symptoms होते हैं, कुछ एसोसिएटेड Symptoms होते हैं। सो वेट गेन, अगर पेशेंट का वेट गेन हो रहा है, उसके साथ के अंदर उसको क्या है, कोल्ड इंटॉलरेंस, that mean उसको ठंड बहुत ज़्यादा लग रही है, उसको जो है उसकी जो वॉइस जो उसकी चेंज हो रही है, यानी उसकी आवाज़ भारी हो रही है, बालों का झड़ना है, हेयर फॉल की समस्या है, फीमेल में मेंस्ट्रुअल डिस्टर्बेंस है, उसका जो पीरियड्स है उसके पहले ही उसको पीरियड्स आ रहे हैं और जो पीरियड्स आ रहे हैं वो बहुत ज़्यादा टाइम तक होते हैं, ठीक है। और जो है फटीग है, पेशेंट को काम करने की इच्छा नहीं होती, तो ये सारे Symptoms जाते हैं हाइपोथायरॉयडिज्म। और साथ में उसकी जो ग्लैंड है यहाँ पे है वो एनलार्ज है, जो यूजुअली पेन नहीं करती, तो these are symptoms of hypothyroidism. Next condition hypothyroid hyperthyroidism. Hyperthyroidism उसके जो Symptoms हैं that is the weight loss. Patient को, पेशेंट का वेट लॉस जो है वो कंटिन्यू होता चला जाता है। Then patient have a tremor in your hand, patient have irritable, patient have the excitability, like patient अगर उसका हैंड यूँ करेगा तो उसके यूँ यूँ हैंड में उसके मूवमेंट्स आएँगे, that is the that indicate patient suffering from hyperthyroidism. And unexplained diarrhoea to the patient. Patient कहता है मैंने बाहर से कुछ खाया भी नहीं तो भी मेरे को लूज मोशंस हो रहे हैं। And weight loss, unexplained diarrhoeas and tremors and irritability, anxiety. एक महत्वपूर्ण साइन और है जो अगर आप हाइपरथायरॉयडिज्म पेशेंट को होता है, उसका जो ट्रेमर आ रहा है उसके साथ उसके जो आई का लुक है, आई का लुक उसका स्टेयरिंग लुक होता है, लाइक उसकी जो आईज हैं वो नॉर्मल स्टेयरिंग लुक होता है, बिकॉज ये जो थायराइड का जो एक्सिस हार्मोन है वो अपने हार्ट रेट को प्रभावित करता है और आंख के पीछे भी एक फैट जैसा पदार्थ जमा हो जाता है जिसके कारण उसका लुक जो है चेंज हो जाता है। So these are the symptoms of hyperthyroidism. So दोस्तों, ये हाइपर और हाइपोथायरॉयडिज्म के Symptoms हैं जिससे आपको ये जाना जा सकता है कि मैं कौन सी समस्या से ग्रसित हूँ और अपने को जो भी उसका जो रिगार्डिंग डॉक्टर है उससे चर्चा करने की ज़रूरत है, दिखाने की ज़रूरत है। इसके बाद नेक्स्ट आता है दोस्तों Treatment. क्या Treatment? पहले डायग्नोसिस ऑफ द हाइपर और हाइपरथायरॉयडिज्म, कैसे इसको डायग्नोस प्रॉब्लम को किया जा सकता है। सो, दोस्तों, for the diagnosis of thyroid problem there is some blood test. एक ब्लड टेस्ट है, उसमें जो है वो T S H, T three और टी फोर हार्मोन का असेस और लेवल से अपने को ये पता लगाया जाता है कि पेशेंट हाइपोथायरॉयडिज्म है या हाइपोथायरॉयडिज्म है। टी एस एच एक हार्मोन होता है जो टी थ्री और जो टी फोर जो Thyroid gland हार्मोन सीक्रेट करती है उसको बैलेंस करता है, उसको कंट्रोल करता है। सो, उसके लेवल से अपने को इसको पहचाना जा सकता है। तो इसमें हमेशा ये एक ध्यान रखने की बात है कि जब भी आप जांच थायराइड की कराओ तो यूजुअली टी एस एच से अपने को संपूर्ण चीज़ का पता नहीं लगता, इसलिए T S H, T three और टी फोर का पूरा उसका थायराइड फंक्शन टेस्ट कराएं जिससे अपने को वो सारी चीज़ अपने को रूल आउट हो सके। नेक्स्ट, कुछ इमेजिंग स्टडीज हैं। Imaging studies that is sonography of the neck. उस सोनोग्राफी ऑफ नेक से वी कैन आइडेंटिफाई, हम आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि Thyroid gland कितनी एनलार्ज है, उसमें कोई लोकलाइज एक जगह कोई नोड्यूल बना है या क्या सिचुएशन है। सो सोनोग्राफी एक नेक की होती है जिससे अपने को उसका evaluate further we can evaluate. Third है फिजिकल एग्जामिनेशन। फिजिकल एग्जामिनेशन जो फिजिशियन होता है, जो ENT सर्जन्स होते हैं, जो थायराइड को देखते हैं, वो उसको इवेल्युएट कर सकते हैं कि ये थायराइड की प्रॉब्लम है, थायराइड की ही स्वेलिंग है या कोई और कोई, क्योंकि नेक में और बहुत सारी भी स्वेलिंग होती है। सो इस तरीके से दोस्तों थायराइड की जो प्रॉब्लम है उसको वी कैन डायग्नोसिस और एक डायग्नोस किया जा सकता है। Now treatment of thyroid problem, क्या इसका जो Treatment है दोस्तों? थायराइड की जो प्रॉब्लम है इसका treatment according to the cause, इसका जो कॉज है उसके हिसाब से इसका जो है Treatment किया जाता है। लाइक like अगर कोई पेशेंट हाइपोथायरॉयडिज्म है, यानी पेशेंट को जो जितनी बॉडी में उसको हार्मोन चाहिए उसको उसके हिसाब से उसका हार्मोन नहीं बन रहा, तो उसके लिए थायराइड रिप्लेसमेंट Treatment दिया जाता है। दैट मीन्स पेशेंट का क्या है कि एवरेज एक बॉडी वेट कैलकुलेट करके उसको उस बॉडी वेट के हिसाब से उसको कितना हार्मोन चाहिए होता है, जिसको यूजुअली जो टेबलेट्स होते हैं एल्ट्रोक्सिन, थायरानॉर्म, सो ये थायराइड रिप्लेसमेंट Treatment बोला जाता है। इसके साथ में दूसरी प्रॉब्लम, दूसरी चीज देखने की ये है कि अगर पेशेंट हाइपोथायरॉयडिज्म है और साथ में उसको गोइटर भी है, उसकी ग्लैंड एनलार्ज है, तो दोस्तों उसमें सर्जिकल Treatment किया जाता है। और ये बड़ी इंपॉर्टेंट एक समझने की बात है, क्योंकि यूजुअली जो थायराइड की जो सिंपल जो गोइटर होता है वो क्या पेन नहीं करता है, और बहुत बार पेशेंट के मन में ये है कि ये मेरे को तो कोई पेन नहीं करता, मेरे को इससे कोई प्रॉब्लम भी नहीं होती। बट जैसे जैसे उस ग्लैंड की, जैसे जैसे उस गोइटर की साइज बढ़ती जाती है, सब patient have increase chance of malignancy, उसमें कैंसर के चांसेस भी बढ़ते जाते हैं। इसलिए कभी भी ये भूल नहीं कीजिए, अगर आपकी ग्लैंड एनलार्ज है तो आप उसका उचित राय लेके और उसका सर्जिकल Treatment उसको निकलवाना चाहिए, और उसके बाद में जो है उसकी बायोप्सी होती है तो उसका एग्जैक्ट अपने को उसकी पैथोलॉजी का पता लगता है, और फिर उसकी थायराइड रिप्लेसमेंट Treatment जो भी एल्ट्रोक्सिन है उसको आगे फॉलो किया जाता है। दूसरी इसके विपरीत कंडीशन है कि सपोज करो पेशेंट है वे हाइपरथायरॉयडिज्म प्रॉब्लम जो बॉडी में है, सो उसमें क्या है कि उसमें एक्सेस अमाउंट में थायराइड बन रहा है, सो उसके लिए एंटी Thyroid Treatment दिया जाता है, यानी जो अपना सीक्रेट जो हार्मोन हो रहा है उसको कम करने के लिए एंटी थायराइड हार्मोन है उसके लिए दिए जाते हैं।
इसमें भी दूसरी इम्पोर्टेंट चीज़ देखने की ये है कि प्रायः जो हमारे पास पेशेंट्स आते हैं वो ये देखा गया है कि वो बहुत दिनों तक पेशेंट क्या है एंटी थायराइड ड्रग ले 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 रहे होते हैं, बट उसमें अगर उसका गोइटर टॉक्सिक गोइटर है, दैट मीन्स उसकी ग्लैंड की जो साइज ह्यूज है, बड़ी है, तो इस सिचुएशन में भी सर्जरी का रोल है। इस सिचुएशन में भी उस जो बड़ी जो ग्लैंड है उसको सब टोटल थायराइडेक्टोमी करके उसको निकाला जाता है और उसके बाद में जो है अपनी बॉडी को जो रिक्वायरमेंट जो हार्मोन की होती है वो दिया जाता है। क्योंकि क्या होता है, एक जनरल धारणा ये है कि इसमें सर्जरी नहीं होती, लेकिन दोस्तों उसमें भी सर्जरी का रोल है। नहीं तो वो क्या है, ग्लैंड बढ़ती जाएगी, उसमें जो है उसका टॉक्सिक जो है उसका सीक्रेशन बढ़ता जाएगा, आपकी डोज बढ़ती जाएगी। सो जहाँ पे उसका उचित इलाज होता है वहाँ पे उसकी सर्जरी करवा के उसका भी जो है आगे Treatment करवाना चाहिए। सो, दोस्तों ये जो सारी जो चीज़ें हैं उसमें सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ अपने को ये देखना चाहिए कि ये थायराइड की जो प्रॉब्लम है that is a life long condition, so he monitor life longly, यानी इसका कंटिन्यूअस मॉनिटरिंग ज़रूरी है। और अगर आपको चाहे हाइपोथायरॉयडिज्म हो चाहे हाइपरथायरॉयडिज्म हो, उसका कंटिन्यूअस मॉनिटर करके बहुत बार लंबे समय तक पेशेंट को अगर टेम्परेरी हाइपो प्रॉब्लम होती है हाइपोथायरॉयडिज्म की, तो वो बाद में मेडिसिन बंद भी हो जाती है। बट कंटिन्यू मॉनिटरिंग करके और उसको जो है धीरे धीरे उस ड्रग को टेपर किया जाता है, कम किया जाता है, कई बार उसको लाइफ लॉन्ग भी लेनी पड़ती है। तो ये डिपेंड करता है पेशेंट टू पेशेंट जो है वो जो भी उसको प्रॉब्लम होती है उसके हिसाब से। सो, दोस्तों ये जो इन्फॉर्मेशन है ये आई होप ये आपको यूज़फुल होगी और ये इन्फॉर्मेशन जो है, ये जो जानकारी है वो अपने समाज में अवेयरनेस के लिए दोस्तों से ये जो प्रॉब्लम शेयर करो, अपने रिलेटिव से शेयर करना चाहिए, जिससे जो अपना थायराइड की जो प्रॉब्लम के बारे में समझ सकें। और if you know, if you want to the more information, you can log in my website, you can log in my Facebook, and uh, for uh, uh, more uh, video informations uh, you can subscribe JaipurDoorbeenHospital Youtube channel, and जो वहाँ पे दिया गया bell icon है उसको प्रेस करें, जिससे आपको जो फर्दर नोटिफिकेशन मिल सके कि आगे इसकी जो और जो वीडियोस कौन से हैं। Thank you.